श्री सद्गुरु महाराज की जय। सत्संग सुधासागर प्रथम भाग से प्रवचन का पाठ, प्रवचन संख्या एक, शीर्षक संतमत में ईश्वर की स्थिति, बंदौ गुरुपद कंज, कृपा सिंधु नररूप हरि, महामोह तमपुंज, जासु वचन रविकर निकर। प्यारे लोगों, संतमत में ईश्वर की स्थिति का बहुत दृढ़ता के साथ विश्वास है, परंतु उस ईश्वर को इंद्रियों से जानने योग्य नहीं बताया गया है। वह स्वरूपतः अनादि और अनंत है, जैसा कि संत सुंदरदास जी ने कहा है, व्योम को व्योम अनंत अखंडित आदि न अंत सुमध्य कहा है। किसी अनादि और अनंत पदार्थ का होना बुद्धिसंगत प्रतीत होता है। मूल आदि तत्व कुछ अवश्य है। वह मूल और आदि तत्व परिमित हो, ससीम हो, तो सहज ही यह प्रश्न होगा कि उसके पार में क्या है। ससीम को आदि तत्व मानना और असीम को आदि तत्व न मानना हास्यास्पद होगा। व्यापक व्याप्य अखंड अनंता, अखिल अमोघ शक्ति भगवंता, अगुण अदभ्र गिरागोतीता, सब दर्शी अनवद्य अजीता, निर्मल निराकार निर्मोहा। डॉट नित्य निरंजन सुख संदोहा, प्रकृति पार प्रभु सब उर्वासी, ब्रह्मा निरीह विरज अविनाशी। उपर्युक्त चौपाइयों में मूल आदि तत्व का वर्णन गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया है। संतों ने उसे ही परमात्मा माना है। गुरु नानक देव जी ने कहा है, अलख अपार अगम अगोचरी, ना तिसु काल न कर्मा, जाति अजाति अजोनी संभव। ना तिसु भाव न भरमा, साचे सचियार विठू कुर्बाणु, ना तिसु रूप बरनु नहीं रेखिया, साचे सबदी निसाणु। इत्यादि संतों का यह विचार है कि जो सबसे महान है, जो सीमाबद्ध नहीं है, उससे कोई विशेष व्यापक हो संभव नहीं है। जो व्यापक व्याप्य को भरकर उससे बाहर इतना विशेष है कि जिसका पारावार नहीं है, वही सबसे विशेष व्यापक तथा सबसे सूक्ष्म होगा। यहाँ सूक्ष्म का अर्थ छोटा टुकड़ा नहीं है, बल्कि आकाशवत सूक्ष्म है। जो सूक्ष्मातिसूक्ष्म है, उसको स्थूल या सूक्ष्म इंद्रियों से जानना असंभवगम्य है।
वह ईश्वर आत्म है।
केवल चेतनात्मा से जाना जाता है। शरीर के भीतर आप चेतनात्मा हैं और उस आत्मा से जो प्राप्त होता है उसी को परमात्मा कहते हैं। रूप, रस, गंध, स्पर्श और शब्द, इन पांचों में से प्रत्येक को ग्रहण करने के लिए जो जो इंद्रिय हैं, अर्थात आंख से रूप, जिह्वा से रस, नासिका से गंध, त्वचा से स्पर्श और कान से शब्द, इन इंद्रियों के अतिरिक्त और किसी से ये पांचों विषय ग्रहण नहीं किए जाते हैं। इसी प्रकार जो चेतनात्मा के अतिरिक्त और किसी से नहीं पकड़ा जाए, वही परमात्मा है। जो जितना विशेष व्यापक होता है, वह उतना ही सूक्ष्म होता है। परमात्मा अपनी सर्वव्यापकता के कारण सबसे विशेष सूक्ष्म है।
स्थूल यंत्र से सूक्ष्म तत्व का ग्रहण नहीं हो सकता है। एक बहुत छोटी घड़ी के महीन कील कांटों को बढ़ई और लोहार की सरसी, पेचकश आदि मोटे मोटे यंत्रों से घड़ी में बिठाने और निकालने के काम नहीं हो सकते। उसके लिए यंत्र भी महीन ही होते हैं। हमारी भीतरी और बाहरी सब इंद्रियाँ नेत्र, कर्ण, नासिका, जिह्वा, त्वचा, मुख, हाथ, पैर, गुदा और लिंग बाहर की इंद्रिया तथा मन, बुद्धि, चित्त और अहंकारांतर की इंद्रिया सबकी सब उस दर्जे की सूक्ष्म नहीं हैं जो परमात्मा स्वरूप को ग्रहण कर सकें। ये तो परमात्मा की सूक्ष्मता के सम्मुख स्थूल हैं, भला ये उसको कैसे ग्रहण कर सकती हैं? ओ तीन सयोजत उरुगायस्य जूति वृथा क्रीडन्तं मिमिते न गावः परिणसं कृणुते तिग्म श्रृंगो दिवा हरिर्दृशे नक्तमृजरः सामवेद उत्तरार्चिक अध्याय आठ खंड एक सूक्त एक मंत्र तीन। इस मंत्र के द्वारा वेद भगवान उपदेश करते हैं कि हे मनुष्यो, हाथ, पैर, गुदा, लिंग, रसना, कान, त्वचा, आंख, नाक और मन बुद्धि आदि इंद्रियों के द्वारा ईश्वर को प्रत्यक्ष करने की चेष्टा करना झूठ ही एक खेल करना है, क्योंकि इनसे वह नहीं जाना जा सकता है। वह तो इंद्रियातीत है। यन्मनसा न मनुते येना हुर्मनो मतम तदेव ब्रह्मा त्वं विद्धि नेदं यदिदमुपास्ते। कनोपनिषद खंड एक श्लोक पांच। अर्थात जो मन से मनन नहीं किया जाता, बल्कि जिससे मन मनन किया हुआ कहा जाता है, उसी को तू ब्रह्मा जान। जिस इस देशाकालाविच्छिन्न वस्तु की लोक उपासना करते हैं वह ब्रह्मा नहीं है।
नायमात्मा प्रवचनेन।
लभ्यो न मेध्या न बहुना श्रुतेन यमेवैष वृणुते तेन लभ्यस्तस्यैष आत्मा विवृणुते तनुस्वाम। कठोपनिषद अध्याय एक वल्ली दो श्लोक तेईस। अर्थात यह आत्मा वेदाध्ययन द्वारा प्राप्त होने योग्य नहीं है और न धारणा शक्ति अथवा अधिक श्रवण से ही प्राप्त हो सकता है। यह साधक जिस आत्मा का वर्ण करता है उस आत्मा से ही यह प्राप्त किया जा सकता है। उसके प्रति यह आत्मा अपने स्वरूप को अभिव्यक्त कर देता है। अब यह साफ तरह से जना देता हूं कि अनादि आदि परम तत्व परमात्मा केवल चैतन्य आत्मा से ही ग्रहण होने, पहचाने जाने योग्य है। जब तक शरीर और इंद्रियों के सहित चैतन्य आत्मा रहेगी तब तक परमात्मा को नहीं पहचान सकेगी। आंख पर पट्टी बंधी हो तो आंख में देखने की शक्ति रहने पर भी बाहरी दृश्य नहीं देखा जाता और आंख पर रंगीन चश्मा लगा रहने पर बाहर का यथार्थ रंग नहीं देखने में आता है। चश्मे के रंग के अनुरूप ही रंग बाहर में देखने में आता है।
आंख पर से पट्टी और चश्मा उतार दो। बाहर के यथार्थ रंग देखने में आएंगे। शरीर और इंद्रियों के आवरण से छूटते ही या यूं कहो कि चैतन्य आत्मा पर से शरीर और इंद्रियों की पट्टी और चश्मे उतरते ही चैतन्य आत्मा को परमात्मा स्वरूप की पहचान हो जाएगी। शरीर, इंद्रिय और स्थूल, सूक्ष्म आदि मायिक सब आवरणों के उतर जाने पर जो इस पिंड में बच जाता है वही चेतनात्मा है और इनसे जो पहचाना जाता है वही अनादि आदि तत्व परमात्मा है। मैं तो इस अनादि आदि परम तत्व को परमात्मा कहता हूँ और कहता हूँ कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी अपनी रुचि के अनुसार इस मूल अनादि परम तत्व को जिस नाम से पुकारना चाहे पुकारे, परंतु यथार्थ में यह अवर्णनीय अनिर्वचनीय है। राम स्वरूप तुम्हार वचन अगोचर बुद्धि पर अविगत अकथ अपार नेति नेति नित निगम कह। गोस्वामी तुलसीदास जी अविगत गति कछु कहत न आवै, ज्यों गुंगही मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावै, परम स्वाद सभी जो निरंतर अमित तोष उपजावै। मन बानी को अगम अगोचर सो जाने जो पावै। भक्त सूरदास जी नैना बैन अगोचरी श्रवणा करनी सार। बोलन के सुख कारने कहिए सिरजनहार आदि अंत ताही नहीं मधे। कथ्यो न जाए आही अक्थे अपरंपार उपजै नहीं विनसै। जुगती न जानिए कथोत नहीं जस है तैसा सोई कहत सुनत सुख उपजै अरु परमारथ होई।
जस कथिए तस होत कैसे।
कबीर साहब शरीर इंद्रियों और मायिक द्रावण से चैतन्य आत्मा को अलग कर परमात्मा को पाना केवल ध्यान साधना से ही हो सकता है। इड़ा अर्थात बाईं ओर की धारा में तामसी वृत्ति रहती है। पिंगला अर्थात दाईं ओर की धारा में राजसी वृत्ति रहती है और सुषुम्ना अर्थात मध्य की धारा में सात्विकी वृत्ति रहती है। ध्यान साधना सुषुम्ना में करने की विधि है। गुरु महाराज से जैसा सुना आप लोगों को वैसा सुना दिया। वैज्ञानिक लोग ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दो वाष्पों द्वारा पानी बनाकर दिखला देते हैं। वैसे ही ध्यानाभ्यास के प्रयोग द्वारा परमात्मा की प्रत्यक्षता होती है, परंतु यह आधिभौतिक वैज्ञानिक का बाहरी प्रयोग नहीं है। वह प्रयोग अपने अंदर में करने का है। ध्यान योग का साधक संशय में नहीं रहता है। वह ध्यानाभ्यास के प्रयोग से जो कुछ पाता है उसको सत्य मानता है और त्रुटिविहीन ध्यानाभ्यास के प्रयोग में जो नहीं पाया जाता है उसको असत्य मानता है।
उसको संशय कैसा? अब ध्यान अभ्यास के विषय पर कुछ प्रकाश पाने के लिए संत दादू दयाल जी महाराज के वचन सुनिए। सब काहू को होत है, तन मन पसरे जाए, ऐसा कोई एक है, उल्टा माहिन समाई, क्यों करी उल्टा आणिए, पसरी गया मन फेरी, दादू डोरी सहज की, यो आणे घेरी घेरी, साध सबद सौ मिली रहे, मन राखे बिलमाई, साध सबद बिन क्यों रहे, तब ही बीखरी जाई, तन में मन आवे नहीं। निस्दिन बाहरी जाई, दादू मेरा जीव दुखी, रहे नहीं यो लाई। कोटि जतन करी करी मुए, यहु मन दह दिसी जाई, राम नाम रोक्या रहे, नाही आन उपाई, मन ही सन्मुख नूर है, मन ही सन्मुख तेज, मन ही सन्मुख ज्योति है, मन ही सन्मुख सेज, मन ही सौ मन थिर भया, मन ही सौ मन लाई। डॉट मन ही सौ मन मिली रहिया, दादू अनत न जाई, सबदै बंध्या सब रहे, सबदै सभी जाई, सबदै ही सब उपजै, सबदै सबै समाई, सबदै ही सूक्ष्म भया, सबदै सहज समान, सबदै ही निर्गुण मिले, सबदै निर्मल ज्ञान।
एक सबद सब कुछ किया।
ऐसा समर्थ सोई, आगे पीछे तो करे, जे बलहीना होई, यंत्र बजाया साजी करी, कारीगर करतार, पंचो कारजनाद है, दादू बोलनहार, पंच ऊपना सबद थे, सबद पंच सौ होई, साई मेरे सब किया, बूझे बिरला कोई, सबद जरै सो मिली रहे, एकै रस पूरा। डॉट कायर भाजे जीव ले, पग माड़े सूरा। दादू दयाल जी कहते हैं कि सर्वसाधारण का मन शरीर में पसरा हुआ रहता है, परंतु ऐसा कोई बिरला है जिसका मन उलटकर बहिर्मुख से अंतर्मुख होकर अंदर में समाता है। मन का स्थान तो शरीर के अंदर है ही, फिर अंदर में समाने का तात्पर्य यह है कि जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति अवस्थाओं में जिस जिस स्थान पर मन रहता है, उन तीनों स्थानों से विशेष अंतर में मन प्रवेश कर जाए। ये तीनों स्थान शरीर के अंदर के स्थूल तल पर ही हैं। इन तीनों से छूटकर मन सूक्ष्म तल पर आरूढ़ हो, मन के अंदर समाने का भाव यही है। मन को किस तरह उल्टाकर अंदर में लावें, यह फिर पसर गया। हे दादू, संग संग उत्पन्न होने वाली स्वाभाविक डोरी, धारा, पकड़ और मन को घेर घेर कर अंदर में ला। सृष्टि निर्माण के आदि में कंप अवश्य होता है और कंप का सहचर शब्द अनिवार्य रूप से होता है। स्थूल, सूक्ष्म, कारण, महाकारण और कैवल्य, जड़विहीन चेतन, स्थूल, सूक्ष्म और सूक्ष्मातिसूक्ष्म भेदों से सृष्टि के ये पांच मंडल जानने में आते हैं। इन सबके केंद्रों एवं उनसे उत्थित कंपों के सहित शब्द के उदय से ही संपूर्ण सृष्टि का विकास तथा पूर्णत्या निर्माण हुआ है।
कथित केंद्रीय शब्द को ही सहज डोरी कहा गया है। अपने केंद्र में आकृष्ट करने का गुण शब्द में है, इसलिए इस शब्दरूप सहज डोरी को ग्रहण करके मन बहिर्मुख से अंतर्मुख खींचकर रहेगा। डॉट साधु शब्द से मिलकर रहे और मन को ठहरा कर रहे। साधु शब्द के बिना क्यों रहता है? तभी तो शब्दविहीन रहते हुए साधु का मन बिखर जाता है, मन उलटकर शरीर में नहीं आता है, दिन रात बाहर बाहर जाता है। इसलिए दादू दयाल जी कहते हैं कि मेरा मन दुखी है, क्योंकि साधन में मन लगकर नहीं रहता।
लोग मन रोकने का है।
करोड़ों उपाय करके मर जाते हैं, परंतु मन रुकता नहीं, दसों दिशाओं में जाता रहता है। यह राम नाम राम नाम के ग्रहण से रुका रहता है। दूसरा उपाय नहीं है। यहाँ पर राम नाम से तात्पर्य सर्वव्यापिनी अनाहत ध्वनि से है। इस ध्वनि को नाम इसलिए कहते हैं कि इसके द्वारा चैतन्य आत्मा को आदि मूलतत्व अक्षर पुरुषोत्तम परमात्मा की पहचान हो जाती है। नीके राम कहतु है बपुरा, घर माहै घर निर्मल राखै, पंचो धोवै काया कपरा। टेक सहज समर्पण सुमिरन सेवा, तिरवेणी तट संयम सपरा, सुंदरी सन्मुख जागण लागी, तेहे मोहन मेरा मन पकरा, बिन रसना मोहन गुण गावे, नाना वाणी अनभय अपरा, दादू अनहद ऐसे कहिए, भक्ति तत् यहु मार्ग सकरा। संत दादू दयाल जी के इस शब्द से विदित है कि राम नाम से उनका तात्पर्य अनाहत नाद से है। मन के सन्मुख ही प्रकाश है और आराम करने का स्थान बिछावन है। जागृत अवस्था में आज्ञाचक्र के केंद्र में मन की बैठक है। उसके सम्मुख वृत्ति के सिमटाव और स्थिरता से प्रकाश और चैन का स्थान प्रत्यक्ष होता है। डॉट मन से मन को लगाकर मन स्थिर हो गया, मन से मन मिलकर रहा, तब अन्यत्र नहीं जाता है। मन के केंद्रीय रूप को निज मन आत्ममुखी मन कहते हैं और उसकी किरणें व धारा जो समस्त शरीर में फैली हुई है, उसे तन्मन या शरीरमुखी मन कहते हैं। तन्मन को निज मन में समेटकर केंद्रित करने को मन से मन को मिलाकर रखना है। डॉट वर्णन हो चुका है कि शब्द से ही सारे विश्व का तथा उसके पंच मंडलों का निर्माण और विकास हुआ है, इसीलिए शब्द के विषय में उपर्युक्त रीति से कहा गया है। ध्यान साधना में ज्योति और शब्द के ग्रहण की विशेषता, मुख्यता और विशेष आग्रह है। युक्ति जानकर सब लोगों को इस ध्यान का अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि इसी साधना के द्वारा निर्वाण पद पर पहुंचना और अपना परम कल्याण बना लेना पूर्ण संभव है। परम प्रभु परमात्मा की दया सब लोगों पर हो। यह प्रवचन ग्राम डोभाघाट, जिला पूर्णिया, अखिल भारतीय संतमत सत्संग विशेषाधिवेशन के अवसर पर दिनांक 5 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी के सत्संग में हुआ था।